BJP का ये कहना कि गाजर से तुलना की जाती है सेना की, इस पर उनका रिएक्शन आया है। क्या है पूरा माजरा?
भारतीय जनता पार्टी अपने हर जुर्मों पर पर्दा डालने के लिए सहारा लेती है सेना का। देश को याद है कि सेना के शहीदों के खून का भी सौदा किया है वोट के लिए BJP ने। सेना के जवानों की वीरता को भी भारतीय जनता पार्टी ने बना करके उत्तेजना फैलाई है। सेना पर तो मुकम्मल विश्वास है, क्यों नहीं रहेगा? गर्व के साथ न नाम पूछते न धर्म पूछते, वर्दी देख करके गर्व के साथ भारत का हर धर्म का बच्चा अपने सेना को सैल्यूट करता है। ये तो भारतीय जनता पार्टी भगौड़े की तरह से पनाह लेती है सेना के नाम का। हमने डिमांड जो किया है वो डिमांड ये किया है कि साहब, पाकिस्तान के नाम पर पाकिस्तान दिखाकर देश के बहुसंख्यक भाइयों के बीच जो मुस्लिम अल्पसंख्यकों के प्रति नफरत का भाव आप पैदा कर रहे हो, तो आप 30% फौज में, सेना में मुसलमान के बच्चों को जगह दे दो, पाकिस्तान को बढ़िया से ठंडा कर देगा मुसलमान। इसलिए कि मुसलमान के बच्चे को पता है, वीर अब्दुल हमीद ने बताया है कि उनके टैंकों को कैसे तोड़ा जाता है। क्या इस सच्चाई से भी कोई इनकार करेगा कि एपीजे अब्दुल कलाम ने उनके सारे असलहों का, सारे मिसाइलों का जवाब कौन दिया था? एपीजे कलाम ही दिए ना, जिन पर आज सारा धर्म गर्व करता है। तो जिस तरह एपीजे एपीजे अब्दुल कलाम पर सभी धर्म, सभी मजहब, सभी वर्ग, सभी समुदाय के लोग गर्व करते हैं, क्यों नहीं भारतीय जनता पार्टी के लोग उसी संस्कृति, उसी कल्चर और उसी रोड मैप को अपना लेते कि पूरा देश गर्व करे। आप हमको बता दीजिए, हम उन्हीं लोगों से पूछना चाहते हैं कि सिख रेजिमेंट है कि नहीं है, इसका मतलब पंजाबी भाइयों को भरोसा नहीं है? है हिम्मत बोलने की?
राजपूत
राजपूत रेजिमेंट है कि नहीं है? आपके जाट रेजिमेंट है कि नहीं है? तो जब जातियों के नाम पर रेजिमेंट बन सकता है तो हमने तो 30% मांगा है। यहां कहां सेना का अपमान है? जिन भगौड़ों को अपने जुर्मों पर पर्दा डालने के लिए सेना का सहारा लेना पड़ता है, वह हमारी बात का कोई भी मतलब निकाल लें, वो स्वतंत्र हैं।
भगोड़ा किनको कह रहे हैं?
भारतीय जनता पार्टी भगौड़ा है, भगौड़ों की सरगना है, भगौड़ों की सरदार है। अगर ये भगौड़ों की सरदार नहीं तो अब तक जितने भारत का धन लूट करके विदेश भागे हैं, उसमें बतावे कोई मुसलमान है क्या? अगर गलती से एक मुस्लिम होता तो ये देश में कितना वाहवैला मचता और चीख चीख करके कुछ चैनल के लोग बताते कि लश्कर का आदमी था, जैश का आदमी था। मैं तो कह रहा हूं ना कि बाबा रामदेव इतनी जल्दी इतनी प्रॉपर्टी के मालिक कैसे हो गई, जांच तो करा दो भैया। जितने भागे हैं धन लेकर के, वो किस राज्य के हैं? झारखंड का कोई गरीब का बच्चा नहीं है, बिहार का नहीं है, यूपी का नहीं है, उसमें 90% लोग गुजरात के हैं। पहले तो था ना पठान रेजिमेंट, पठान रेजिमेंट था कि नहीं था, क्यों खत्म किया गया? तो इसका मतलब यह है कि हम अगर गवर्नमेंट से कुछ कहें, कुछ डिमांड करें, तो इसका माने और मतलब और रास्ता ढूंढ लिया जाए। तो मुद्दों से भागे नहीं भगौड़े लोग। 15 लाख का वादा किए थे, हर साल 2 करोड़ नौकरी देने का वादा किए थे। अरे जो लोग अडानी का नाम लेने से डर रहे हैं इस वक्त पार्लियामेंट में, वो क्या बात करेंगे?
सरकार में धर्म लेकर चलने का कंसेप्ट हमारे संविधान में नहीं है कि जो सरकार बनेगी वो धर्म लेकर चलेगी। संविधान में ये है कि गवर्नमेंट कोई भी हो, राजधर्म निभाना है, और राजधर्म यही कहता है कि आपको धर्म के आधार पर न कोई फैसला देना है, न धर्म के आधार पर कोई योजना बनाना है, न धर्म के आधार पर कोई स्कीम लानी है। लानी है अमीरी गरीबी के नाम पर, शिक्षा अशिक्षा के नाम पर, जो दबे कुचले, जो निचले पावदान पर हैं उनको ऊपर उठाने हैं की योजना और स्कीम लानी है। तो सच्चर कमीशन ने कह दिया कि दलित से बदतर हैं मुस्लिम। रंगनाथ मिश्रा ने कहा दलित से बदतर हो चुके हैं मुस्लिम। तो इस कम्युनिटी को उठाने के लिए ये जो झारखंड की गवर्नमेंट है जो कहती है कि हम सबको लेकर चलना चाहते हैं और सबको लेकर चल रहे हैं, तो जिन मदरसों का पाँच सौ बावन मदरसों का इसी दुमका में कैबिनेट हुआ था और उस समय मुख्यमंत्री आदरणीय गुरुजी थे, आखिर गुरुजी के कैबिनेट के लिए हुए मदरसे के फैसले को इम्प्लीमेंट करने में यह सरकार क्यों अपने आप को असहज असहज महसूस कर रही है? कहाँ कठिनाई है? क्या प्रॉब्लम है? सरकार की नीयत और मंशा साफ हो तो नियमों को बदल करके निगेटिव को पॉजिटिव बना करके कर लिया जाता है। तो आखिर क्यों नहीं हो पा रहा? क्यों नहीं उर्दू टीचरों की बहाली हो रही?